आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में पावर बटन प्रेस करने से या फिर पावर बटन दबाने से यहाँ पर यह गूगल असिस्टेंट ओन होता है तो जैसे कि यह हमने पावर बटन पर प्रेस किया तो यह गूगल असिस्टेंट ओन हो रहा है तो इसे अपने phone में बंद कैसे करें, power button से Google Assistant को कैसे हटाएं, तो इसके लिए आप अपने phone में settings open करिए, phone की setting में नीचे आईए, नीचे आने पर अब आपके phone में ये additional settings आएगा, तो ये additional settings पर click करिए, यहाँ पर आने के बाद अब आप नीचे आईए, नीचे आईएंगे तो आपके phone में ये wake Google Assistant with power button आएगा, तो ये आपके phone में on होता है, अगर आपको अपने phone की setting में ये नहीं मिलेगा, तो इसके लिए जब आप अपने phone में settings open करिएंगे, तो उपर setting में ये search bar आएगा, इसपे click करिए, और type करिए Google Assistant, उसके बाद ये wake Google Assistant with power button आएगा, इसपे आप click करिए, तो यहाँ पर आने के बाद अभी ये wake Google Assistant with power button आपका on होता है, तो आप ये इस button पर click करिए और इसे बंद करिए, तो यहाँ पर ये बंद होने के बाद back आजाईए, और अब चेक करिए power button प्रेस करने से आपके phone में Google Assistant on नहीं हो रहा है तो इस तरीके से power button से Google Assistant को बंद करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को like जरूर करें